हलो एब्रीवन आज हम टेंस का रिविजन देखेंगे बारे टेंस अलग-अलग वीडियोस में मैं आपको पढ़ा चुकि उनके आइडेंटिफिकेशन फोर्मुले एक्जामपर्स कंपेज़स और टक्टिस एक्ससाइज मैंने सब डिटेल में बताई है आज हम इसको सिर्फ चैनल में टेंस का बढ़ा कों से और उस चैनल न होता है क्योंकि तीन ही तरह के होते हैं होتे हैंeki तरिफिक के यह इंडेfinite परफेक्ट परफेक्ट इंडेक्ट कंटिनूस फ्रेजबर्फड कंटिनुस ऊगर फ्यूचर को चंटिनुस फ्यूचर परहिकल उसक्ट परहिब यविद का aún कैस्यूब सहते हैं श्वर में ता य्यात सनरे कि बढ़ना पढ़ना का हो जाएगा पड़ता खेल्ला खेलने को या खेलता और इसमें habitual action या कोई journal truth या fact की बात होती है और जो भी ये काम होते हैं वो at the time of speaking होते हैं जब हम बात कर रहे होते हैं तब वो काम होता है जैसे रोहन cricket खेलता है इसको हम कैसे बनाएंगे पहले formula देख ले formula में affirmative में क्या होगा positive में subject verb की first form होगी और s या ये singular के साथ लगेगा plus object अगर note वाला sentence बनाएं तो subject does do में से कोई एक singular के साथ does और plural के साथ do उसके बाद note फिर verb की first form plus object अगर singular intuitive बनाएंगे तो does do इधर आ जाएंगे ये उधर हो जाएगा और w h वाला बनाएंगे तो सबसे पहले w h आ जाएगा तो जैसे हम इस sentence को अगर बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे रोहन cricket खेलता है तो इस formula से बनाएंगे क्योंकि ये affirmative है तो subject हो गया रोहन खेलना पिले हो गया और क्योंकि रोहन एक है तो ऐसे लग गया इसमें और cricket ही हो गया object रोहन प्लेज क्रिकेट को सिंपल पास्ट भी कहते हैं इसकी पैचान हिंदी के sentence में लाश्ट में वर्म में ता था ती थी या या ये ये ए आ था यी थी इस तरह से आते हैं जैस इसमें completed action की बात होती है जो पास्ट में complete हो चुका होता है उस action की बात होती है और जो फॉर्मूला होता है positive का formula formative का subject verb की second form और object और अगर negative की बात करें तो subject did not first form verb की object अगर single integrative की बात करें तो तो डिड़ सब्जक्ट नोट वर की फर्ट फॉर्म ऑब्जक्ट डबलो अच वाले की बात करें तो डबलो अच डिड़ सब्जक्ट नोट वर की फर्ट फॉर्ट और अब अगर इस sentence को बनाए रोहन ने कल क्रिकेट खेला तो यह positive sentence है तो इस फॉर्मूली से बनेगा तो subject ह हो गया रोहन सेकंड फॉर्म प्ले की प्लेट और क्रिकेट और कल खेला बीते वेकल की बात हो रही है तो येस्टरड़े नेक्स्ट इस फ्यूचर फ्यूचर को हम सिंपल फ्यूचर भी कहते हैं सिंपल फ्यूचर के हिंदी के सेंटेस की पैचान है कि वर्ब में कागिगे कैसे जैसे कि खेलना है तो खेलेगा खाएगा है कखाना है तो खाएगा होगा होगे नहीं आएगा इसका फॉर्मूला होता है अफर्मेट्टिव का सब्जक्ट प्लस विल शयल में से कोई एक लगाते हैं वर्गी first form और उब्जक लगाते हैं आईवी के साथ शेल लगेगा उनकी बात होती है, इसमें किसी भी चीज पर कंट्रोल नहीं होता है, जैसे रोहन कल क्रिकेट खेलेगा, तो ये खेलना में गाह है, तो ये simple future है, इसको इस formula से बनाएंगे, रोहन विल प्ले क्रिकेट टुमोरो, रोहन कल क्रिकेट खेलेगा, Next is present continuous, present continuous को present imperfect या present progressive भी कहते हैं, हिंदी के sentence में इनकी पहचान है, कि sentence के last में रहा है, रहे है, ये सब आता है, और इसमें unfinished action की बात होती है, जो action finished नहीं हुआ है, या changes या temporary activities की बात होती है, और ये सब at the time of speaking चल रहा होता है, जैसे रोहन क्रिकेट खेल रहा है, इसमें रहा आया है, लांश्ट में, तो ये present imperfect continuous है, इसका formula है, subject सबसे पहले, फिर is MR, singular के साथ, is plural के साथ, r और i के साथ, m, वर्व की first form में ing लगाएंगे, सभी continuous में ing लगता है, plus object, अगर negative की बात करेंगे, तो यहां पर note आजाएगा, single integrative की बात करेंगे, असनो टाइप वाली, तो is MR पहले आजाएगा, subject बाद में चला जाएगा, वह टाइप में सबसे पहले वह आजाएगा, रोहन क्रिकेट खेल रहा है, ये का फर्मेटिव सेंटेंस है, इससे बनाएगे, तो रोहन सब्जक्ट हो गया, इज आ गया, एक इनमें से play और ing लग गया वर्म की फर्स्ट फॉर्म में, और ये हो गया cricket object, तो राम इस रोहन इस प्लेइंग क्रिकेट, नेक्ष्ट है, past continuous, past continuous को past imperfect या past progressive भी कहते हैं, हिंदी के सेंटेंस में इनमें last में रहा था रहे थे आता है, और इसमें past के unfinished action की या changes की या temporary activities की बात होती है, तो ये इसका formula है, subject वाज वर्म में से कोई एक, वर्व की first form में ing plus object, singular के साथ वाज आएगा, plural के साथ वर आएगा, रोहन cricket खेल रहा था, last में रहा था आया है, तो ये past continuous है, इससे बनाएंगे इसको क्योंकि ये affirmative sentence है, तो रोहन was playing play में ing आगया cricket, रोहन was playing cricket, अगर note वाला होगा तो यहाँ पर note लगा देंगे, single integrative होगा, yes no type का तो वाज वर को पहले ले आएगे, wh type होगा तो सबसे पहले wh ले आएगे, future continuous, future continuous को future imperfect, future progressive भी कहते हैं, हिंदी के sentence में last में रहा होगा, रहे होगा, ये इसकी पैचान है, और इसमें क्या होता है, कि जो expected events या plan होते हैं, वो future में continue रहते हैं, जारी रहते हैं, तो ऐसे जो tense होते हैं, वो future continuous tense होते हैं, इसमें जो formula होगा subject, will shall में से कोई एक, मैंने भी बताया था कि will भी लगा सकते हैं, क्योंकि modern English में सभी के साथ will लगा जाता है, तो subject will be, वर्ब की first form में ing object, negative होगा, तो यहां पर note आ जाएगा, और अगर yes no type वाला single integrative होगा, तो यह पहले आ जाएगा, यह बादने और wh type होगा, तो सबसे पहले wh आ जाएगा, तो एक हम example ले ले लेते हैं, रोहन cricket खेल रहा होगा, तो सबसे पहले subject, रोहन will be, वर्ब की first form में ing playing or cricket, तो रोहन will be playing cricket, नेक्ट है present perfect, present perfect की पहचान है हिंदी के sentence में last में या है, यह है, चुका है, चुके है, यह सबाता है, जैसे रोहन cricket खेल चुका है, मैंने अपना काम पूरा कर लिया है, तो इस तरह के sentence होते हैं, इसमें किसी भी action event की बात होती है, जो कि past में finished हो चुका है, लेकिन उसका कही ना कही connection होता है present से, इसमें formula subject has, have, verb की third form प्लस object लगाते है, यह affirmative का formula हो गया, negative की बात करेंगे, तो यहां पर note or never आ जाएगा, single integrative में has, have, इधर हो जाएगा, subject उधर, वह जाएगा, जैसे रोहन cricket खेल चुका है, तो रोहन has played cricket, singular के साथ has, और plural के साथ have, I के साथ have ही लगाएंगे, अब कहीं कहीं पर हमें सोचते हैं कि present perfect और past indefinite में क्या difference है, इसमें past event की बात होती है, लेकिन वो past event कहीं ना कहीं present से जुड़ा हुआ होता है, और past indefinite में क्या होता है, कि वो action past में finish हो चुका होता है, इसमें action पर जादा focus होता है, past indefinite में time जादा focus होता है, ये वीडियो आप मेरी comparison की separate वीडियो भी देख सकते हैं, जिसमें present perfect को पढ़ा गया है, उसमें detail में दिया, सम पता गया, अब हम past perfect देखेंगे, past perfect में हिंदी के जितने भी sentence होते हैं, उनमें चुका था, चुके थे, ये थे, ये थे, ये थे, ये सब last में आते हैं, और इसमें finished action की बात होती है, जो कि past की किसी certain point से पहले ही हो चुका होता है, तो इसमें दो तरह के sentence होते हैं, simple एक complex, simple sentence, way sentence होते हैं, जिसमें एक ही action की बात होती है, और complex sentence में double action की बात होती है, यानि एक sentence होता है, जिसमें दो close होती हैं, और दोनों close में अलग-अ action होते हैं कैसे अगर मैं बात करूं रोहन पहले ही किर्केट खेल चुका था तो एक simple sentence है क्योंकि इसमें एक ही action की बात हो रही है और अगर मैं बोलू मेरे stadium में पहुंचने से पहले रोहन किर्केट खेल चुका था तो इसमें दो पश्ची ऐ से जिसे बहुत हैं क्या होता जब डबल ऐक्षन होते हैं तो दो दो जो greed और उनमें एक आक्षिन पहले दूसरे से पहले खतम हो गया हुता है तो जोपले काम होता है जो फिर एक्षन होता है उसको में बनाएंगे पाश्ट पर्फक्ट का मतलब कि इस वाले पूर्मूलसे बनाइंगे अलग लग तरीके है अगर बिफोर से कंज़न Day गंचेसे जुड़ा हुआ है तो सब से पहले पहले कम फिर भीफोर दूसरा कम और और अगर after से जुड़ा हुआ है sentence में, closes बाद से जुड़ा हुआ है, तो पहले दूसरा काम, after, फिर पहला काम, या ऐसे भी बना सकते हैं कि पहले after, फिर पहला काम, फिर दूसरा काम, अगर sentence when से जुड़ा हुआ है, तो when, second काम, उसके बाद first काम, या ऐसे भी बना सकते हैं कि फिर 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 फि definite पर पास्टनेफित का फोर्मूला पहली पढ़ चुके हैं सब्जक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ओब्जक्ट तो यह बाद वाला काम इससे बनेगा अब हम इसको बनाएंगे मेरे स्टेडियम पहुंचने से पहले रोहन किरकेट खेल चुका था तो पहले कौन सा लगा दिया हमने अब यह वाला काम बचा मैं स्टेडियम पहुंचा तो आई रिष्ट इस्टेडियम यह इस फोर्मूल से बना दिया अब हम फ्यूचर पर्फक्ट में हिंदी के सेंटेंस में लाश्ट में चुका होगा चुकेगा लिया होगा यह सब आते हैं इसमें कोई एक्षन की बात होती है जो फ्यूचर में किसी सर्टेन ओफ पॉइंट ओफ टाइम तक पूरा होगा फोर्मूला देगेंगे सब्सक्ट विल शेयल में से कोई एक सभी के साथ विल भी लगा सकते हैं यहां पर है उसके बाद थर्ड उसके फोर्म उसके बाद ऑब्जक्ट न होता है उसको फ्यूचर परफ्वक्ट में बनाते हैं फ्यूचर परफेक्ट का यहां चैई मैंने बताया सब्सक्ट प्लस बशर्ड इस से बनाएंगे इसमें जो सेंटेंस होते हैं यह गारन हों आग्SU पहले तो हुला सिर्ण में पहुंचे जड़ा हो हो तो पहले नगाएंगे नियुक्षे उन्यटे पार से पहले पहुंचा नहें तो पहले में पहुंचाइच कोजिक तो इसको हुझ इससे बनाएंगे future perfect के इस formula से तो Rohan will have played cricket यह हो गया इसको जोड़ने के लिए दोनों को connection लग गया before उसके बाद match stadium पहुंचा तो यह हो जाएगा I reach the stadium यह इस वाले formula से एक चीज़ और धिहां रखने है कि यह sentence होते हैं दो रोज से जो मिलके बनते हैं इसमें अगर negative का formula लगाएंगे इंटोगेटिव का कोई sentence होगा तो वह पहले वाले में होगा प्रंसीप प्रोज में लगाएंगे बाद वाले को simple बनाएंगे next is present perfect continuous इन में हिंदी के जो sentence होते हैं उनमें लाश्ट में ता रहा है ते रहे है आता है या रहा है रहे आता टाइम दिया हुआ होता है जैसे हम देखे sentence मेहंदर सिंग धोनी 2010 से खेलते रहे हैं या 2010 से खेल रहे हैं तो उसमें टाइम दे रखा है इस तरह की sentence होते वो present perfect continuous हो टाइम नहीं दिया हुआ होता है इसमें किसी भी action की बात होती है जो कि past में start हुआ लेकिन वह अभी भी continue है इसका फॉर्मुला देखें तो affirmative का subject has have में से कोई एक आएगा singular के साथ है plural के साथ है य के साथ है being verb की first form में ing object since या 4 में से कोई एक आएगा और time आएगा since 4 का बाते है since आता है point of time के लिए जब time fix दिया हुआ exact time के लिए और जो 4 आता है वो period of time के लिए जैसे हम अगर कहें कि 2 बज़े से 4 बज़े सुबह से शाम से तो since लगाएंगे अगर कहें दो गंटे से 4 गंटे से 4 साल से तो हम फोर लगाएंगे अब हम इस example को देख लेते हैं रोहन दो बज़े से cricket खेल रहा है तो यह दो बज़े से इसमें time दे रखा है पहले हम इतना बनाएंगे रोहन has been playing cricket यह बना दिया उसके वाद यहां पर से के लिए हमने since 4 लगाना है तो दो बज़े क्योंकि fix time दे रखा है अग्जक time है तो हम since लगाएंगे अब हम बात करेंगे past perfect continuous की past perfect continuous में हिंदी के sentence में लास्ट में ता रहता ते रहते रहते यह सवाता टाइम आता बिल्कुल present perfect continuous की तरह ही है बस इसमें था आ गया है तो इसमें जो action होता है उस action की बात होती है जो past में शुरू हुआ कुछ time past में ही वो चला और खतम भी past में हो इसका फॉर्मूला subject had आएगा सभी के साथ इसमें बीन वर्व की फर्ष्ट पर में आएंजी object since 4 आएगा और time since 4 वही जो मैंने भी आपको बताय पॉइंट ऑफ टाइम उसके लिए since और period of time के लिए 4 आएगा जैसे हम इस sentence को देंगे रोहन दो बज़े से cricket खेल रहा था तो रोहन had been playing cricket और since आएगा वही point of time है और 2 o'clock रोहन had been playing cricket since 2 o'clock लास्ट is future perfect continuous ये बहुत कम यूज होता है लेकिन होता है तो पढ़ना तो पढ़े गाई इसमें हिंदी के sentence में ता रहेगा ते रहेंगे रहेगा रहा होगा ये सब plus time आता है इसमें कोई भी action future में start होगा और end भ फॉर्मूला है subject will shell में से कोई एक have been verb की first form आइंजी object since 4 plus time will सभी के साथ भी लगा सकते हैं और नहीं तो आई और वी के साथ शेल और बाकि सब के साथ will लगा सकते हैं since of 4 मैंने आपको भी बताया since point of time के लिए four period of time के लिए लगेगा जैसे गर हम एक sentence देखें 20 मार्च तक र Rohan will have been playing cricket for four months क्योंकि यह period of time अगर हिंदी में समझ ना हो तो इसको ऐसे समझ सकते हैं कि 20 मार्च तक Rohan चार महिने तक cricket खेल रहा होगा Let's have a look on this chart इस tense chart के help से हम सभी tenses में difference कर सकते हैं उन्हें comparison कर सकते हैं और easily side tenses को learn भी कर सकते हैं Hope कि आपको साहे tense के लिए हो गए होंगे see you in the next video good bye